नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Pauranik Lok पर।
कामदा एकादशी के दिन करें ये उपाय, धन धान्य में होगी वृद्धि और आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, इस साल 19 अप्रैल दिन शुक्रवार को कामदा एकादशी का व्रत किया जाएगा। वैसे तो कामदा एकादशी का व्रत स्वयं ही सभी प्रकार की कामनाओं को पूरा करने वाला माना जाता है, पर दोस्तों अगर आप भी इस दिन ज्योतिष शास्त्र में बताए गए कुछ खास उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन से सभी प्रकार की परेशानियां दूर हो जाएंगी, आपके जीवन में भी सुख और समृद्धि का वास होगा। और अगर आप कामदा एकादशी के दिन पूरे विधि विधान से ये उपाय कर लेते हैं तो यह आपके लिए बेहद शुभ फलदायी हो सकते हैं। दोस्तों, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को कामदा एकादशी का व्रत किया जाता है। हमारे धर्म शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन कामदा एकादशी का व्रत और भगवान विष्णु की विधिवत रूप से पूजा अर्चना करने पर धन धान्य में वृद्धि होती है और व्यक्ति जन्म मरण के बंधन से मुक्त होकर मोक्ष की प्राप्ति करता है। दोस्तों, साथ ही यह व्रत सभी कामनाओं को पूर्ति करने वाला माना गया है और ज्योतिष शास्त्र में कामदा एकादशी के दिन का महत्व बताते हुए कुछ विशेष ज्योतिष उपाय भी बताए गए हैं। इन उपायों को करने से व्यक्ति के जीवन में कभी किस चीज की कमी नहीं रहती और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। तो आइए जानते हैं कामदा एकादशी के दिन किए जाने वाले खास ज्योतिषीय उपायों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री लक्ष्मी नारायण जरूर लिखें। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 18 अप्रैल को शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट पर शुरू हो रही है। वहीं इस तिथि का समापन 19 अप्रैल को रात आठ बजकर शून्य चार मिनट पर होगा। ऐसे में उदय तिथि के अनुसार कामदा एकादशी का व्रत 19 अप्रैल शुक्रवार के दिन किया जाएगा। साथ ही साथ कामदा एकादशी पर रवि योग के साथ वृद्धि और मघा नक्षत्र बन रहा है, जहां रवि योग सुबह पांच बजकर इक्यावन मिनट से दस बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। इसके साथ ही वृद्धि योग सुबह छह बजे से लेकर रात एक बजकर पैंतालीस मिनट तक है। तो दोस्तों, आप सभी हमारे द्वारा बताए गए उपाय इन्हीं शुभ योगों के दौरान करें। पहला उपाय, अटके हुए धन की प्राप्ति के लिए। दोस्तों, कामदा एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने के बाद शमी के पौधे की भी पूजा अवश्य करें। इसके लिए आप आटे का दीपक बना ले, उसमें शुद्ध तिल का तेल डालें। अब उसमें एक कपूर और एक चुटकी हल्दी डालें और उस दीपक को उस पौधे के पास में रख दे और हाथ जोड़कर अपनी धन संबंधी समस्या की प्रार्थना करें। ऐसा करने से आपको अटके धन की प्राप्ति होगी।
इसके अलावा कामदा एकादशी के दिन पीपल के पेड़ में दूध भी चढ़ाना चाहिए। दूसरा उपाय ग्रह दोष निवारण के लिए। कामदा एकादशी के दिन घर के हर कोने में कपूर का धुआं करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि हर दिशा किसी न किसी ग्रह को समर्पित होती है और ऐसे में इस उपाय को आजमाने से आपके जीवन से ग्रह दोष दूर होता है और शुभता का आगमन होता है। तीसरा उपाय पितृदोष को दूर करने का उपाय। दोस्तों, एकादशी के दिन पानी में गंगाजल डालकर स्नान करें और पितरों को तर्पण करें। साथ ही साथ इस दिन पितरों के नाम का दान भी अवश्य करें। ऐसा करने से आपके पितृ प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन से पितृ दोष भी दूर होता है और भगवान विष्णु प्रसन्न होकर सुख और संपन्नता का आशीर्वाद देते हैं। तीसरा उपाय मनोकामना पूर्ति का उपाय। कामदा एकादशी के दिन मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करते रहें और शाम के समय तुलसी के सामने घी का दीपक जलाएं। इस दिन भगवान विष्णु को पूजा में सात्विक चीजों का भोग लगाएं और प्रसाद में तुलसी दल का प्रयोग अवश्य करें। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी और परिवार के सदस्यों की उन्नति होगी। चौथा उपाय मजबूत आर्थिक स्थिति के लिए। कामदा एकादशी के दिन सात हल्दी को गांठ लेकर पीले रंग के कपड़े में बांधकर पोटली बना लें और उसे भगवान विष्णु को अर्पित करें। इसके बाद पोटली को धूप दीप दिखाएं। फिर उस पोटली को धन के स्थान जैसे अलमारी या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से धन धान्य में वृद्धि होगी और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। पांचवां उपाय धन धान्य की कमी से बचने के लिए। कामदा एकादशी के दिन भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें और विष्णु सहस्त्रनाम के साथ कनकधारा स्तोत्र का भी पाठ करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है और धन धान्य की कभी कमी नहीं होती है। छठा उपाय धन लाभ के लिए। कामदा एकादशी के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करें, फिर उसके बाद एक पीपल के पेड़ का पत्ता लेकर उसमें एक कपूर और एक रुपए का सिक्का रखें, फिर उस पत्ते को एक कलावे से बांधकर घर की तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपके जीवन में धन बाधित करने वाले दोष दूर होंगे और आर्थिक लाभ होगा। सातवां उपाय जीवन में तरक्की के लिए। कामदा एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने के बाद उनके चरणों में पीले फूल अर्पित करें और उसके बाद उन फूलों की पंखुड़ियों को लेकर अपने पर्स या नौकरी व्यापार से जुड़ी किसी वस्तु के साथ रख दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु की कृपा से आपके जीवन में तरक्की के मार्ग जल्दी ही खुल जाएंगे। इसके अलावा नौकरी में विरोधी तरक्की के आड़े आ रहा है तो कामदा एकादशी के दिन एक मुट्ठी कच्चे चावलों को कुमकुम में रंग लें और इन्हें लाल सूती कपड़े में बांधकर विष्णु जी के मंदिर में चढ़ा दें। कहते हैं इससे विरोधी आपके कार्य में बाधा नहीं डाल पाएगा।
आठवां, सुखी वैवाहिक जीवन के लिए कामदा एकादशी के दिन लाल कपड़े में अक्षत और सुपारी लपेटकर भगवान विष्णु के चरणों में अर्पित करें, फिर उस पोटली को बेडरूम की अलमारी में रख दें। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन में पसरा हुआ क्लेश दूर होता है और पति पत्नी के बीच का संबंध भी मजबूत होने लग जाता है। नौवां उपाय, उधार लिया पैसा वापस लौटाने में असमर्थ हैं, धन कमाई में परेशानियां आ रही हैं, तो कामदा एकादशी का व्रत करें और वैजयंती माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का पांच माला जाप करें। इसके साथ ही हिंदू पंचांग के अनुसार नव वर्ष की इस पहली एकादशी से हर एकादशी पर गरीबों को भोजन कराएं। मान्यता है कि इससे आपकी धन से संबंधित समस्या का हल निकलेगा। दसवां उपाय, लक्ष्य प्राप्त करने में अगर आपको शत्रु परेशान कर रहा है तो कामदा एकादशी पर ग्यारह पीले फूल श्री हरि विष्णु को चढ़ाएं, विष्णु चालीसा का पाठ करें और फिर अगले दिन इन फूलों को नदी में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और हर मुश्किल घड़ी का सामना करने की शक्ति मिलेगी। यह थे कुछ खास उपाय जो आप सभी को जीवन में सुख समृद्धि पाने के लिए कामदा एकादशी पर जरूर करने चाहिए। अब चलिए दोस्तों जानते हैं कि कामदा एकादशी पर भगवान विष्णु को की चीजों का भोग लगाना चाहिए। एकादशी के दिन भगवान विष्णु को केले का भोग लगाना चाहिए। मान्यता है कि भगवान विष्णु को केला चढ़ाने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और साथ ही कुंडली से गुरु दोष खत्म हो जाता है। केले का भोग लगाने के अलावा भगवान विष्णु को पंचामृत का भोग भी लगाया जाता है। इस पंचामृत में तुलसी के पत्तों को जरूर शामिल करें। तुलसी के पत्तों वाला पंचामृत बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, क्योंकि भगवान विष्णु को पीले रंग की चीजें बहुत प्रिय होती है, इसलिए आप पीले रंग की केसर युक्त कोई भी मिठाई भगवान विष्णु को चढ़ा सकते हैं। भगवान विष्णु को खीर का भोग भी लगाया जाता है। खीर बनाते समय इसमें केसर जरूर डालें, इससे की महत्ता बढ़ जाती है। तो दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। माता लक्ष्मी आप सभी पर सदैव अपनी कृपा बनाए रखें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।